तो ये आज के लेक्चर का पहला टॉपिक है, जिसका नाम है किंगडम Fungi. किंगडम Fungi जो है एक सेपरेट किंगडम है। आपको पता था कि पहले इसको प्लांट के अंदर रखा जाता था, किंगडम प्लांटी के अंदर, पर इसको किंगडम प्लांटी से निकाल के बाहर कर दिया गया, बस एक वजह से, क्योंकि इनके पास खुद फूड बनाने का सिस्टम नहीं पाया जाता। ये ऑटोट्रॉफ्स यानी कह सकते हो कि फोटोसिंथेसिस नहीं कर सकते हैं, डिपेंडेंट है डेड और डिके मटेरियल के ऊपर। ये भी एक इनकी बहुत बड़ी खास बात है। इसको सैप्रोफाइटिक नेचर कहा जाता है, ये बात आप याद रखना। सैप्रोफाइटिक मीन्स जो डेड और डिके ऑर्गेनिजम्स के ऊपर डिपेंडेंट रहें। डिकम्पोजर एक कॉमन नेम है इनका। फूड चेन के आधार पर इनको डिकम्पोजर कहते हैं, क्योंकि जो चीज़ों को मिक्स कराते हैं सॉइल में, ब्रेक करके एकदम ब्रेक कर देंगे तो वो उस तरीके से है ये। तो क्या लिखा हुआ है, जनरल एक बात लिखी हुई है ऊपर, फंगस आर अक्लोरोफिलस, यानी कि क्लोरोफिल नहीं होने को अक्लोरोफिलस कहते हैं। हेट्रोट्रॉफिक, दूसरों पे डिपेंडेंट। स्पोर प्रोड्यूसिंग, यानी कि रिप्रोडक्शन जनरली ये स्पोर प्रोडक्शन से करते हैं, जनरली, ये नहीं कह रहा हूँ कि बस इसी मेथड से करते हैं, most of them fungus spore produce करते हैं। स्पोर एक क्या होता है, स्पोर एक राउंड सा स्ट्रक्चर होता है, सीड के जैसा होता है, सीड नहीं होता वो, याद रखना इस बात को। तो इस चीज को हम ये कहेंगे, है ना। सेल वॉल इनके पास पाई जाती है। PLANT KINGDOM में रखने की वजह भी शुरुआत में वही थी, क्योंकि इनके पास सेल वॉल होती है, पर बाकी वजहों की वजह से जो चीजें नहीं हैं इनके पास PLANT KINGDOM से जुड़ी हुई, इसलिए इनको निकाल के बाहर कर दिया गया। तो ये हो गया। Wall containing eukaryotic having chitin, ये बात याद रखिएगा कि इनकी सेल वॉल में चिटिन पाया जाता है और उसकी वजह से ये जो आपको दिख रहा है यहाँ पे। अच्छा, एक और बात बहुत ही इंपॉर्टेंट बात है, ग्लाइकोजन जो है, जैसे हमारे घर में स्टोर रूम में खाना या फूड जो है स्टोर करके रखा जाता है, जो हम बाद में कर सकते हैं उसको। तो यहाँ पर क्या होगा कि जो इस, इनका स्टोर फूड जो है वो है ग्लाइकोजन, ये आप याद रखना, स्टोर्ड फूड मटेरियल जो है वो ग्लाइकोजन होगा इनका। अब हम इनके बारे में धीरे धीरे आगे पढ़ना स्टार्ट करेंगे। कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स क्या होंगे, इनके बारे में देखते हैं। तो वो जनरल कैरेक्टरिस्टिक्स के आधार पे जब हम ये देखते हैं तो इसको माइसीलियम, माइसीलियम क्या होगा ये मैं आपको बता रहा हूँ। जैसे कि अगर मशरूम की जब हम बॉडी देख रहे हैं तो वहाँ पर जो आपको थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर दिख रहे हैं उसको हाइफी कहते हैं। अगर इनके हाइफी के नेटवर्क को हम एक साथ बुलाना चाहें, नेटवर्क ऑफ हाइफी, या जब उनका कॉम्बिनेशन होगा तो उसको हम लोग बोलेंगे माइसीलियम। क्या बोलेंगे भाई? माइसीलियम बोलेंगे। ये आप याद रखना इस बात को। Network of hyphae is known as, हाँ, तो रूट टाइप जैसा जो दिख रहा है, रूट की जगह नहीं होता, वो पूरी बॉडी में ही पाया जाता है, अंदर भी होता है उसकी बॉडी में, उसको माइसीलियम कहेंगे। और ये जो आपको ये जो स्ट्रक्चर दिख रहा है ये हाइफा कहलाता है। ये देखो, ये दिख रहा है आपको, ये सिंगल हाइफा कहलाएगा। जब इसका नेटवर्क बन जाएगा तो वो माइसीलियम कहलाने लगता है। कुछ और भी डायग्राम है वो मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे। इस डायग्राम को आप यहाँ पर नोटिस करिए, ध्यान से देखिए। यहाँ पर इसको हाइफा कहते हैं, ये देखिएगा। माइसीलियम को ही अंडरग्राउंड हाइफी दिख रहा है आपको, ये दिखा है, यहाँ लिखा हुआ है अंडरग्राउंड हाइफी।
सर मतलब माइसीलियम अंडरग्राउंड हाइफी को कहते हैं सर।
हाइफी
Yes sir.
नहीं, माइसीलियम तो है ही है, नेटवर्क बुलाते हैं, नेटवर्क ऑफ हाइफी को माइसीलियम कहते हैं। अब आप अंडरग्राउंड में, वैसे यहाँ डायग्राम्स में अंडरग्राउंड लिखा हुआ है, बट हम लोग मोस्टली जो नेटवर्क है वही बुलाया जाता है। अगर आप ऐसा कहना चाहें तो आप कह सकते हैं कि अंडरग्राउंड वाले पार्ट को है, ऊपर वाले पार्ट को भी हम माइसीलियम कहेंगे, ऐसी बात नहीं है। यहाँ पर जो आपको दिख रहा है हाइफा, ये ऊपर दिख रहा है सिंगल वाले को हाइफा, या नीचे वाले को आप माइसीलियम, हाँ ये भी ठीक है, आप ऐसे भी बुला सकते हो कि नीचे वाले को।
सर
हाँ
सर कुछ मशरूम सर पॉइजनस होते हैं सर, इसके अंदर पॉइजन माइसीलियम में होता है।
हाँ हाँ, वो नहीं नहीं, वो तो फ्रूटिंग बॉडी में होता है, ऊपर वाले को फ्रूटिंग बॉडी कहते हैं, उसमें होता है पॉइजन, ऊपर वाले में होगा, ठीक है ना।
ओके।
तो ये रहा आपका डायग्राम जो मैंने आपको समझाया, ये सब समझ में आ गया होगा आपको। सेप्टम ध्यान से देख लीजिए, इसी डायग्राम में ही सेप्टम को देख लीजिए, क्योंकि आगे चल के फिर आपको ये देखने को मिलेगा सेप्टम किसे कहते हैं। तो आपको ये डायग्राम अच्छी तरीके से यहाँ पे दिख रहा होगा, जो यहाँ ये दिखाने की कोशिश कर रहा है। ये देखिए ध्यान से, ये इसको सेप्ट, ये थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर को सेप्टम कह रहा है, ये पूरा, यानी कि ये कैनाल जैसा है, इसके बीच में जो लाइन पड़ती है इसको सेप्टम कहते हैं। और न्यूक्लियाई भी आपको यहाँ पर इसका दिख रहा है, ये दिख रहा है ना, ये सेल है एक प्रकार की, ये सेल है, ये एक ऐसे सेल का नेटवर्क है, ये लंबे लंबे से सेल दिख रही हैं आपको, ये जो इसके अंदर ये दिख रहा है कि नहीं, ये इसके अंदर होगा यहाँ पे, समझे?
Yes sir.
हाँ, तो ये पूरा, ये यहाँ पर भी आप देख सकते हैं सेप्टम आपको यहाँ पर भी दिखेगा, यहाँ पर भी अगर आप देखेंगे तो you can also see the septum over here. Look, ये पूरी लाइन को हमने क्या बोला है, ये पूरे नेटवर्क को हमने माइसीलियम कहा है। और ये जो बीच बीच में से लाइंस दिख रही हैं आपको यहाँ पे, जो आपको यहाँ पर लाइंस दिख रही हैं, ध्यान से देख लीजिए आप लोग, ये, ये लाइन जो, ये लाइन जो ये गा, ये, ये सेप्टम है ये,
सेप्टम।
हम्म, और फ्रूटिंग बॉडी देखो इसके ऊपर ये स्ट्रक्चर जो डेवलप हो रहा है इसको फ्रूटिंग बॉडी कहते हैं, जो ये बड़ा होके मशरूम बनेगा ऊपर जाके ये, ठीक है। हम्म, चलिए तो ये कंप्लीट हो गया यहाँ पे। अब हम इसके बारे में आगे पढ़ेंगे, अपने वापस उसी टॉपिक में जाएँगे, मशरूम। तो ये माइसीलियम क्या लिखा है, the body of fungus is called. देखो अभी यहाँ क्या लिखा है, the body of fungus is called mycelium. अभी आपने जैसे कहा है रूट वाले स्ट्रक्चर को होगा, नहीं, रूट वाले को नहीं कहते, पूरे ही स्ट्रक्चर को माइसीलियम कहते हैं, ठीक है। It is made up of number of fine thread.
Yes sir.
Thread जो होंगे वो किसके बने होते हैं, सिंगल थ्रेड को हम क्या बुलाते हैं, हाइफा, और नेटवर्क ऑफ हाइफा को हाइफी, या और हाइफी से भी जब कॉम्प्लेक्स हो जाएगा तब उसको माइसीलियम कहेंगे, ठीक है।
Yes sir.
जैसे तुम्हारे, जैसे तुम्हारे कपड़े बने किसके हुए हैं, कपड़े किस चीज से बने हुए हैं, बोलो?
Cotton.
Thread, thread से बने हैं। कपड़े किससे बने हैं, धागे से बने हैं, समझे?
Sir yarn.
यार्न, यार्न के, अ, कलेक्शन को क्या बोलते हैं, कपड़े। कपड़ों को जब हम कोई रूप दे देते हैं तो उसको क्या बोलते हैं, पैंट, शर्ट, ट्राउजर, जीन्स।
Shirt.
उसी तरी-, उसी तरीके से ये सिस्टम बन रहा है यहाँ पे। सबसे पहले क्या आया, हाइफा। हाइफा जब कई सारे आ जाएँगे तो क्या बुलाएँगे उसको हम लोग,
Hyphae.
और कई सारे हाइफी मिलके क्या बनाएँगे,
Sir mycelium. Mycel.
Mycelium.
ठीक है। तो ये हो गया है ना, और ये भी हो गया। इसके बाद क्या लिखा, मल्टी सेलुलर इन नेचर जो है, मल्टी सेलुलर नेचर के बारे में यहाँ पर बताया जा रहा है आपको। वहाँ पे मैंने दिखाया था बहुत सारे एक से दूसरे यहाँ पे होते हैं। Some lower form of multi nucleated develop septa, है ना, सेप्टा मैंने आपको वहाँ दिखा दिया था, बीच में से लाइन होती है उससे अलग हो जाता है, नया ऑर्गेनिज्म भी बना लेगा वहाँ से।
Yes.
इसके बाद सेल वॉल होती है जो अमीनो शुगर की पॉलीमर होती है जिसको चिटिन कहते हैं। अमीनो शुगर क्या होता है, इसमें अमीनो एसिड्स पाए जाते हैं शुगर में। अमीनो एसिड विद शुगर को अमीनो शुगर कहेंगे। क्या होगा amino sugar?
Amino acid with sugar.
Amino acid with sugar.
Good. इसके बाद न्यूट्रिशन, तो मैं बता चुका हूँ, एब्जॉर्ब करते हैं न्यूट्रिशन के लिए, ये फूड को बाहर डाइजेस्ट करते हैं। इनकी बॉडी में से डाइजेस्टिव एंजाइम सेक्रीट होता है, ये आप याद रखना। मैं ये बात आपको अलग से फिर से दिखा देता हूँ, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट है ये डायग्राम।
देखिए, सबसे पहले आप इस चीज को ध्यान से ऑब्जर्व करिए। क्या आपको ये दिख रहा है कि फंगस किसी भी लकड़ी में या किसी सरफेस में कैसे उगते हैं, कैसे लगते हैं? देखो उसके रूट्स उसके अंदर तक घुस जाती है या पूरे सरफेस को कवर कर लेती है। ये रहा रूट उसकी, इसको माइसीलियम कहेंगे। ये बात तो समझ में आ रही होगी आप लोगों को। अब इसके बारे में ये नोटिस करिए, ये मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ, फिर से एक बार दिखा रहा हूँ मैं आपको कि हाइफा और माइसीलियम क्या होते हैं। माइसीलियम नेटवर्क होता है, कंबाइंड होता है, और हाइफा सिंगल को कहते हैं। अब इसमें से क्या होगा, इसमें से ऐसे जूस सेक्रीट होंगे डाइजेशन में जो हेल्प करेंगे। ये जूस जो है डाइजेस्टिव एंजाइम इसके बाहर निकलेंगे, जगह को सरफेस, देखो क्या लिखा है यहाँ पे, देखो क्या लिखा क्या है यहाँ पे, digestive enzyme degraded the substance. इसी तरीके से जैसे आप एक रोटी को मिट्टी में रख दीजिए, दो तीन दिन बाद वो रोटी को मिट्टी में आप देखोगे ही नहीं कि वो गई कहाँ, वो पूरी गायब। कैसे गई? उसमें फंगस ने उसमें डाइजेस्टिव जूस गिराए और जो क्या होगा, डाइजेस्टेड जो होगा उसको एब्जॉर्ब कर लेगा वो हाइफा से अपने अंदर। बोलो, ये बात समझ में आ रही सभी लोगों को? यहाँ जो मटेरियल है रिजर्व फूड मटेरियल, ग्लाइकोजन है, जो कि एक प्रकार एंड ऑयल ड्रॉपलेट्स। रिप्रोडक्शन मैंने बता दिया आपको, असेक्सुअल होगा, सेक्सुअल भी होगा, दोनों होंगे। एग्जाम्पल ईस्ट है, ये नाम याद कर लेना आप लोग, ये नाम याद कर लेना, नाम जरूर पूछेंगे आपसे। बताइए, ईस्ट में फंगस में बहुत ज्यादा डिफिकल्ट तो नहीं लगा आप लोगों को किसी को भी?
नहीं सर।
नो।
अब जो नया टॉपिक आ रहा है उसका नाम है लिचेंस। तो हमने पढ़ लिया है BACTERIA, और हमने पढ़ लिया है फंगस, और हमने पढ़ लिया है प्रोटोजोआ, PROTISTA. तो यहाँ पर क्या है कि यहाँ पर जो लिचेंस नाम का एक नया टॉपिक आ रहा है। लिचेंस क्या होते हैं? लिचेंस सिम्बायोटिक एसोसिएशन होते हैं किसी दो के बीच में, जिसमें एक होता है बहुत, हाँ, एक होता है फंगस, एक होता है दूसरा एल्गी।
एल्गी।
यहाँ ब्लू ग्रीन एल्गी यानी कि एक BACTERIA वगैरह साइनोबैक्टीरिया टाइप का है वो, बट ये एल्गी वाला हम लोग मानेंगे, एल्गी ग्रुप से है ये। और इसमें ये देखो यहाँ पर डायग्राम में दिखाया जा रहा है कि कौन किससे क्या ले रहा है और क्या दे रहा है। जैसे कि ब्लू ग्रीन एल्गी है, वो इसको दे क्या रहा है? फूड, और क्योंकि ये फोटोसिंथेसिस कर सकता है, बोलो कर सकता है ना। तो ये बात आपको पता चल रही होगी कि फोटोसिंथेसिस जो है ब्लू ग्रीन एल्गी कर सकता है भाई। अब ब्लू ग्रीन एल्गी ने खाना बनाया सन से, सनलाइट की मदद से, और फूड इसको दे दिया। अब ये नीचे होता है मिट्टी में, तो नीचे से ये वाला इसको वाटर और मिनरल प्रोवाइड करेगा, तो ये दोनों एक दूसरे का फायदा करेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो कई बार पूछा जाता है आपसे।
हाँ ये हाँ ये हो गया। अच्छा ये वही फंगस के कुछ एग्जाम्पल दिए हैं पिछले वाले फंगस के, जो अभी हमने पीछे पढ़ा। दवाइयां बनाने में भी काम में आता है। अच्छा लिचेंस का एक और काम है, लिचेंस की स्पेशली बात कर रहा हूँ। Lichens are air pollution indicator. जहां पॉल्यूशन ज्यादा होगा वहां लिचेंस नहीं पाए जाते हैं। मैं आपको एक लिचेंस का डायग्राम दिखा रहा हूँ आपको, लिचेंस किस, तो ये रहा लिचेंस ऑन द रूफ। जैसे ये, ये इसका एग्जाम्पल दिख रहा है, ये दिख रहा है, बहुत सारे इसके एग्जाम्पल दिख रहे हैं, जो कि सिर्फ आपको गांव वगैरह में ही दिखाई देंगे। ये गांव में या आप कभी कोई अपने होम टाउन या कहीं उधर जाइएगा तो आपको वह दिखाई देंगे वहां पे ये, क्योंकि लिचेंस वहां तो हो ही नहीं सकते जिनके घरों में, मतलब ये वाला, ये भी लिचेंस होता है, ये वाला, तो ये जो ग्रीन ग्रीन सा आपको दिख रहा है, हम्म, ये हो गया। और क्योंकि ये शहरों में होना इसलिए मुश्किल है क्योंकि यहाँ पर बहुत ज़्यादा पॉल्यूशन है, और जहाँ पॉल्यूशन होगा वहाँ लिचेंस हो ही नहीं सकता। लिचेंस कार्बन डाई और सल, सल्फर डाइऑक्साइड से मर जाता है। ये क्वेश्चन पूछा जाएगा आपसे, क्यों लिचेंस नहीं पाए जाते? क्योंकि वो सल्फर डाइऑक्साइड SO2 उनको बहुत नुकसान पहुंचाती है, और जहां जहां पर वो पाए जाएंगे, ऐसे गांव में ही देखने को मिलेंगे आपको ये मोस्टली। आप कभी अपने जाइए दूर दूर के गांव में, वहां पर ही आपको ये दिख रहा है, डायग्राम दिख रहा है आपको ये सब है,
Yes sir.
Yes sir.
Yes sir.
ये सब। ओके, तो ये था लिचेंस को लेके टॉपिक आपके लिए। लिचेंस भी कंप्लीट हो गया, और अभी हमारा जो है टारगेट है कि ये टॉपिक यहाँ तक कंप्लीट होने के बाद एक दो क्विज विज कराएंगे आपको हम, तब हम PLANT KINGDOM में स्टार्टिंग कराएंगे। तो आज हमने फंगस।